Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं स्टॉक्स के ऊपर। इसको हम लोग स्विंग ट्रेडिंग के लिए देखेंगे। चार से पाँच दिन हम लोगों को होल्ड करना पड़ सकता है मैक्सिमम, या फिर एक से दो दिन में भी टारगेट आ सकता है डिपेंडिंग अपॉन मार्केट कंडीशन। तो इसलिए हम लोगों को यहाँ पे पोजिशनली ट्रेड करने के लिए हम लोग देख रहे हैं। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सभी लेवल्स आपको ध्यान से नोट डाउन करने हैं। साथ ही साथ आपको जैसे मैं एंट्री के लिए बोलता हूँ पुल बैक पे करना है या फिर आपको लेवल ब्रेक होने के साथ करना है, इन सभी चीज़ों पर भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। और साथ ही साथ अगर आप लोगों ने कल के लिए स्टॉक्स, इंट्राडे स्टॉक्स का वीडियो नहीं देखा है तो अपलोड हो चुका है, आप लोग जो है चैनल पे विजिट करके या फिर एंड स्क्रीन से मैं आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए अब जो है हम लोग एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपडेट है, थर्ड मार्च को हम लोगों ने एनालिसिस किया था, वहां पे हम लोगों ने दो स्टॉक को आपको सेलेक्ट किया था स्विंग ट्रेडिंग के लिए। यहाँ पे हम लोगों ने सेलेक्ट किया था, पहला स्टॉक था एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक में हम लोगों ने ये डिसाइड किया था एक अच्छे लेवल पे यहाँ पे आपको चैनल में ट्रेड कर रहा था। मैंने आपको क्लियरली यहाँ पे बताया था अगर स्टॉक यहाँ पे 725 के पास एंट्री देता है तो फिर हम लोग यहाँ पे ट्रेड करने वाले हैं। नेक्स्ट डे आपको उसी लेवल के अराउंड यहाँ पे स्टॉक खुला, फिर आपको नीचे गया बट वापस से आपको पुल बैक लिया और फिर एक बार यहाँ पे आपको फिर से एंट्री मिला। तो दो बार अगर आप देखेंगे चार्ट को ध्यान से जाके देखेंगे तो आपको जो है दो बार यहाँ पे एंट्री मिला। स्टॉप लॉस मैंने आपको 745 का बताया था, 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस बताया था, 50 टू 60 पॉइंट का आपको टारगेट बताया था। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 725 से आज अगर यहाँ पे आज का लो देखेंगे तो इस स्टॉक में आपको आज का लो अराउंड आप यहाँ पे 756 का लगा है और करेंटली स्टॉक जो है आपको सिक्स सेवन, सिक्स सेवेंटी के अराउंड क्लोज हुआ है और लो जो है वो आपको 656 का है। तो यहाँ पे ऑलरेडी आपको एक बहुत अच्छा प्रॉफिट ऑलमोस्ट 70 पॉइंट का यहाँ पे मूवमेंट हुआ, तो आपका मोर देन वन is to to का टारगेट यहाँ पे ऑलरेडी अचीव हो चुका है। ये आपको एक बहुत ही अच्छा ट्रेड था। लेकिन इसके साथ साथ हम लोगों ने एक दूसरे स्टॉक को भी सिलेक्ट किया था, वो था हिंदुस्तान यूनिलीवर। यहाँ पे मैंने आपको बताया था पुल बैक का या फिर इस लेवल के अराउंड आपको शॉर्ट करने का, तो यहाँ पे आपको एग्जैक्ट लेवल आ गया। लेकिन हिंदुस्तान यूनिलीवर में मैंने आपको क्लियरली बताया था यहाँ पे पुल बैक आना चाहिए, बट ऐसा हुआ नहीं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे मैंने आपको क्लियरली बताया था इस मूव का एक पुल बैक आना चाहिए, 2120, 2130 के अराउंड आपको शॉर्ट करना है। लेकिन नेक्स्ट डे अगर देखेंगे तो गैप डाउन ओपन हुआ और फर्स्ट कैंडल ही आपको बहुत बड़ा यहाँ पे कैंडल बना, एक कैंडल में ही ऑलमोस्ट यहाँ पे फोर्टी, फोर्टी पॉइंट के अराउंड का मूवमेंट आपको इसी कैंडल में देखने को मिल गया। अब यहाँ पे आपको एंट्री नहीं मिला, कोई बात नहीं, क्योंकि अगर आप सपोज यहाँ पे एंट्री एग्रेसिव एंट्री लेते हैं और उसके बाद स्टॉक यहाँ पे पुल बैक करता है, तो अगर आप एक लॉट भी में भी आप ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे आपको एक लॉट 300 क्वांटिटी का है यहाँ पे, और अगर ये स्टॉक आपको 40 टू 50 पॉइंट यहाँ पे पुल बैक लेता है तो एक लॉट में भी आपको 10 टू 15,000 का एडिशनल रिस्क यहाँ पे लेना पड़ेगा, जो कि कहीं से भी आपको सही नहीं है। इसलिए बेटर है अगर अपने जगह पे मिलता है तो लीजिए ट्रेड, नहीं तो आपको ट्रेड नहीं लेना है। एक्सिस बैंक में अपने जगह पे मिला, एक अच्छा ट्रेड भी हम लोगों को मिला, यहाँ पे रिस्क रिवार्ड रेशियो सारा कुछ हम लोगों का मेंटेन था। बट यहाँ पे अगर हम लोग सपोज इस लेवल पे ट्रेड लेते, हम लोगों का प्लान था 2120 के लेवल के लेवल पे लेने का, बट अगर 2050 के लेवल पे हम लोग लेते हैं तो हम लोग एडिशनल 70 पॉइंट का यहाँ पे एडिशनल रिस्क ले रहे हैं, नो डाउट। उसके बाद अगर स्टॉक देखेंगे तो ऑलमोस्ट वहां से भी 100 पॉइंट नीचे ऑलरेडी आ चुका है, लेकिन ये एक सही ट्रेड नहीं होता। हम लोगों ने जो आपको लेवल्स डिसाइड किया है उस लेवल पे अगर मिल रहा है तो वेल एंड गुड, नहीं तो फिर हम लोग इग्नोर कर देंगे, दूसरे ट्रेड को हम लोग देखेंगे। तो चलिए अब जो है हम लोग नेक्स्ट ट्रेड कौन सा लेने वाले हैं, हम लोग यहाँ पे हिंडाल्को में ट्रेड लेने वाले हैं। सबसे पहले अगर इसके डेली चार्ट पे देखेंगे तो डेली चार्ट पे बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट आया है। यहाँ पे एक आपको 550 के लेवल के ऊपर एक ब्रेकआउट आया था। इससे पहले के आपको स्विंग ट्रेडिंग के वीडियो में हम लोगों ने उस इस टाइम आपको कवर किया था। बट अगेन यहाँ पे आपको ब्रेकआउट देखिए, यहाँ पे एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट के बाद पुल बैक आया और पुल बैक के बाद वापस से अपने स्विंग हाई को आज यहाँ पे इस स्टॉक ने ब्रेक किया है। और पूरा का पूरा मेटल सेक्टर ही आपको एक अच्छे तेजी में है, सभी के सभी स्टॉक्स में एक अच्छा तेजी बना हुआ और हिंडाल्को उन सभी को लीड कर रहा है यहाँ पे, तो इसलिए इस स्टॉक में एक बहुत ही अच्छा हम लोगों को ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। ब्रेकआउट होने के बाद आपको ऑलमोस्ट उसी लेवल पे यहाँ पे अगर देखेंगे तो क्लोजिंग हुआ है। तो कल अगर आज के हाई के ऊपर निकलता है स्टॉक, हम लोग यहाँ पे आपको ट्रेड लेने वाले हैं। स्टॉप लॉस हम लोगों का यहाँ पे 580 का होने वाला है, 40 यहाँ पे हम लोगों का स्टॉप लॉस 40 पॉइंट का होने वाला है। टारगेट भी हम लोगों का यहाँ पे उसी के अकॉर्डिंग जो है 70 टू 80 पॉइंट का होने वाला है। लेकिन यहाँ पे स्टॉप लॉस थोड़ा बड़ा आ रहा है क्योंकि यहाँ पे मूवमेंट बहुत रैपिड हुआ है। अगर थोड़ा सा यहाँ पे पुल बैक आने के बाद मूवमेंट आपको यहाँ पे एंट्री मिलता है तो that will be the best entry. लेकिन अगर आप यहाँ पे भी लेते हैं तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस बड़ा है, धीरे से हम धीरे धीरे हम लोग इसको ट्रेल कर सकते हैं। एक बार अगर स्टॉक हम लोगों के डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देता है तो फिर हम लोग इसको यहाँ पे ट्रेल करने के लिए देख सकते हैं। लेकिन अभी के लिए आपका एंट्री के लिए स्टॉप लॉस बड़ा है, तो अगर आपके रिस्क एपेटाइट में आता है ये तभी आप ये ट्रेड लेना, अगर आपके रिस्क एपेटाइट में नहीं आता है तो आप यहाँ पे इग्नोर कर सकते हो। हम लोग किसी और ट्रेड को यहाँ पे लेने के लिए देखेंगे। तो यहाँ पे आपको क्लियरली पता होना चाहिए आपका स्टॉप लॉस 40 पॉइंट का है, टारगेट जो है यहाँ पे 70 टू 80 पॉइंट के लिए हम लोग देखने वाले हैं। एक अच्छा ब्रेकआउट आया है, मेटल इंडेक्स में तेजी है, अगर मार्केट यहाँ से थोड़ा सा अभी आपको मोमेंटम करता है ऊपर की साइड तो मेटल सेक्टर उसमें आपको लीड करने वाला है, तो इसलिए इन सभी स्टॉक्स पे जो है आपका नज़र होना चाहिए। तो अगर आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो तो फिर आपका स्टॉप लॉस जो है 580 का है और धीरे धीरे जैसे जैसे स्टॉक हम लोग के साइड मूव करने लगेगा हम लोग यहाँ पे आपको अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर लेने लगेंगे। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों ने सभी लेवल्स को नोट, नोट डाउन कर लिया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।